नमस्कार, ज्योतिष विज्ञान के खास कार्यक्रम ASTROLIVE में आप सभी का स्वागत है। आपके साथ मैं हूँ कंचन शर्मा। आज विमर्श होगा ग्रहों के राजा सूर्य के संदर्भ में। यदि सूर्य जन्म कुंडली के सातवें भाव में विराजमान हो तो क्या फल मिलता है, ये तमाम जानकारियां आपको देने वाले हैं देश के जाने माने ज्योतिषी आचार्य आचार्य विनोद कुमार ओझा जी। आचार्य जी, सबसे पहले तो आपका स्वागत है।
जी, जय माता दी।
जय माता दी। तो लगातार हम और आचार्य जी आपको जानकारियां दे ही रहे हैं कि किस तरह से सूर्य अगर आपके बारह भाव जो कुंडली में होते हैं, अलग-अलग हाउस में होने से उनका क्या प्रभाव होता है और किस तरह से अगर उनकी आप शुभता चाहते हैं, क्या महा उपाय आपको करने चाहिए, जानकारियां आपको आचार्य जी दे रहे हैं। तो सूर्य का सप्तम भाव में होना क्या देगा फल, जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। ASTROLIVE आपका अपना कार्यक्रम है। अगर आपके साथ भी कोई परेशानी है तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। हमारी मेल आईडी आप नोट कर लीजिए, Samay dot ASTROLIVE at the rate Sahara dot in. तो चलिए अपने कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं और आचार्य जी से जानते हैं कि कुंडली के सप्तम भाव में सूर्य का होना क्या फल देता है। जी आचार्य जी, कैसे होते हैं इसके परिणाम, शुभ या अशुभ?
बिल्कुल कंचन जी, आपके माध्यम से अपने तमाम दर्शकों को बताना चाहते हैं। देखिए, सप्तम भाव क्या होता है, बहुत ही महत्वपूर्ण भाव होता है मेरे भाई बहन। जिनकी पत्रिका में सप्तम भाव बिगड़ जाता है, खराब हो जाता है, उनके जीवन में हम देखते हैं ना, वैवाहिक जीवन बहुत खराब हो जाते हैं। आप बोलते हैं कि विवाह के बाद कई साल हो गए हैं, कई वर्ष हो गए हैं, दस साल पंद्रह साल, आपके जो पार्टनर है, आपके पति पत्नी के जो संबंध अच्छे नहीं रह पा रहे हैं, उसको सप्तम स्थान से देखते हैं। अगर सूर्य भगवान सप्तम स्थान में विराजमान है और सूर्य पा, पापी ग्रहों से पीड़ित है, तो इस भाव पर वैवाहिक जीवन का जो है सुख जो होता है वो अभाव योग बना देते हैं। वैवाहिक जीवन को लेकर बड़े चिंता का विषय बन जाता है और उन तमाम माता पिता को समझाना चाहते हैं। अपनी बेटी का विवाह करने जा रहे हैं, अपने बेटे का विवाह करने जा रहे हैं और किसी की पत्रिका में सप्तम स्थान के अंदर सूर्य भगवान विराजमान है, तो उनका निदान करके ही विवाह करें, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो। और हमारी पत्रिका में सप्तम स्थान में सूर्य भगवान क्यों विराजमान होते हैं, इसको भी समझना जानना बहुत आवश्यक है।
जिन जातकों के जीवन में सूर्य सप्तम स्थान में विराजमान होते हैं, सबसे पहला प्रभाव क्या डालते हैं उसको समझना जानना बहुत आवश्यक है। आप क्या देखते हैं कंचन जी, कई बार होता है ना, विवाह के बाद पत्नी का स्वास्थ्य खराब रहना प्रारंभ हो जाता है, चिड़चिड़ापन बढ़ जाता है, या कई बार विवाद भी नहीं होते हैं, ऐसा भी योग देखा गया है, विवाद भी नहीं होते, फिर भी आप एक साथ रहते हुए भी अलग-अलग कमरे में सोते हैं, अलग अलग आप रहते हैं, आप बातें तो करते हैं लेकिन पति पत्नी का संबंध नहीं रह पाता।
जी। हाँ, बिल्कुल। जी। हम्म।
इन तमाम कारणों को समझने के लिए अगर आपकी पत्रिका में सूर्य सप्तम स्थान में विराजमान है, पापी ग्रहों की दृष्टि जा रही है, तो इसका जो प्रभाव होता है आपका गृहस्थ जीवन बिगड़ सकता है, गृहस्थ जीवन में तनाव समस्याओं का योग बन सकता है। शास्त्रों में भृगु महाराज जी ने बताया है, अगर सप्तम स्थान के अंदर पापी ग्रह विराजमान हो जाते हैं तो उस घर के फल को कमजोर कर देते हैं, उस घर के और साथ में स्वास्थ्य से भी संबंधित परेशानी का योग बना देते हैं। आप बोलते हैं कि और कई बार सूर्य की अगर डिग्री अच्छी है, उच्च अवस्था के अंदर विराजमान है, तो भी आप देखते हैं ना कि पति पत्नी के असाध्य रोग का भी योग बना देते हैं। इन तमाम चीजों का विवेचन करना होगा और आपको समझना होगा, अगर आपकी पत्रिका में सप्तम स्थान के अंदर सूर्य भगवान विराजमान है तो उसका कारण मैं आपको बताना चाहता हूं। जो जातक अपनी पत्नी के जीवन में विश्वासघात योग बना देते हैं, या जो जातिका अपने, अपने पति के साथ विश्वासघात योग बना देते हैं, उनके जीवन में सूर्य सप्तम स्थान में विराजमान होकर के परेशानी पीड़ा का योग बनाते हैं।
जी।
तो बेहतर है कि अगर आपकी पत्रिका में सप्तम स्थान के अंदर सूर्य भगवान विराजमान है और जो ग्रहों के माध्यम से जो प्रभाव में आपके जीवन में बताया है, अगर ऐसे पीड़ा ऐसी समस्या आपके जीवन में चल रही है तो आपको करना क्या है, उनका निदान करना है। उनका निदान जैसे आप कर देंगे आपके जीवन में सुख शांति अच्छे आनंद का योग बनता चला जाएगा।
बिल्कुल, तो दाम्पत्य जीवन में अगर आपको लगता है कि आपके साथ विश्वासघात हुआ है, आपका जीवन साथी अगर आपको नुकसान पहुंचा रहा है या फिर आपका दाम्पत्य जीवन अच्छा नहीं चल पा रहा जैसे कि आप कामना करते हैं, तो इसके पीछे अपनी कुंडली उठाइए और ध्यान से देखिए सप्तम भाव में कहीं सूर्य तो नहीं विराजमान। अगर ऐसा है तो जिस तरह के आचार्य जी बता रहे हैं कि आपको उपाय करने की आवश्यकता है, एक महा उपाय है कार्यक्रम के आखिर में जो आपको आचार्य जी बताएंगे।
जी।
लेकिन बहुत सारी मेल्स भी हमारे पास आई हुई हैं, इन्हें भी हम अपने शो में शामिल करना चाहेंगे।
जी, जी।
राम मोहन गुप्ता हैं इनका नाम, इनकी मेल हम तक पहुंची है 14 जून
जी। चौदह जून
उन्नीस सौ चौरासी
उन्नीस सौ चौरासी
नौ बजकर इक्कीस मिनट पीएम
जी।
मेरठ,
यूपी मेरठ में।
यूपी मेरठ। इनका कहना है कि इनको व्यवसाय शुरू करना है, कौन सा शुरू करें और कब?
बिल्कुल कंचन जी, हमने बार-बार बताया है कि अगर आप अपने जीवन में व्यवसाय का योग बना रहे हैं, व्यवसाय करना चाहते हैं, तो सबसे पहले आपके व्यवसाय के स्वामी कौन हैं, इनका विवेचन करना बहुत आवश्यक है। जिन जातकों के जीवन में तृतीय भाव के स्वामी पीड़ित हो जाते हैं, दसम भाव के स्वामी पीड़ित हो जाते हैं, एकादश भाव के स्वामी पीड़ित हो जाते हैं, उनको अपने पत्रिका का विवेचन करना चाहिए कि यह समय आपके लिए, आपके व्यवसाय करने के लिए अच्छा है कि नहीं। जैसा कि आपकी पत्रिका में हमने विवेचन किया, तृतीय स्थान के स्वामी बृहस्पति महाराज जी चंद्रमा के साथ में द्वादश भाव के अंदर विराजमान है। भाग्य स्थान के स्वामी बुध महाराज जी आपकी पत्रिका में पंचम भाव में राहु जी के साथ में विराजमान है और दसम भाव के स्वामी आपकी पत्रिका में शुक्र कहाँ पर विराजमान है? पंचम भाव के अंदर विराजमान है। शनि और मंगल जो आपके पत्रिका में दसम स्थान के अंदर विराजमान है, एक अच्छा साइन नहीं है। मैं बार बार बताने का प्रयत्न किया और ऐसे जो प्रश्न है दो तीन बार आ चुके हैं, अभी दोबारा फिर बताने का प्रयत्न कर रहा हूं। जिन जातकों के जीवन में दशमेश शनि महाराज जी विराजमान है, उनके जीवन में अच्छे कर्म फल का योग तो बनाते हैं, लेकिन किसके साथ में विराजमान है? दो योग तो एक साथ में नहीं बन सकते। आपकी पत्रिका में कुल दीपक योग बना है, लेकिन शनि महाराज जी साथ में विराजमान होने से आपके जीवन में क्या होता है? भाग्यहीनो भवे न रहा। शास्त्रों में ऐसी मान्यता है, अगर लग्न का स्वामी शनि महाराज जी आपके लग्न के स्वामी होकर के दसम स्थान के अंदर विराजमान है तो और चंद्रमा की महादशा चले और चंद्रमा की महादशा के अंदर जो अंतर चल रहा है वह शुक्र महाराज जी का चल रहा है, तो कर्मेश का आपके और भाग्येश का भी समय आपके जीवन में चल रहा है। आपको करना क्या चाहिए? शुक्र से संबंधित, फैशन इंडस्ट्री से संबंधित, लग्जरी चीज़ों से संबंधित अगर कोई भी प्रोडक्ट में आप काम करते हैं तो आपके जीवन में सफलता का योग बन सकता है। कपड़े से रिलेटेड कोई कार्य करते हैं तो सफलता का योग बन सकता है। लेकिन उससे पहले क्या करना है, जो दसम स्थान के अंदर शनि और सूर्य दोनों साथ में विराजमान है, इनका आपको निदान लेना चाहिए, इनका आवाहन, अर्चन, पूजन, बंधन करना चाहिए, एक नीलम रत्न धारण करना चाहिए। इस प्रयोग के बाद आप यह उपाय करने के बाद अपने व्यवसाय का योग बनाते हैं तो जीवन में सफलता का योग बनता चला जाएगा।
बिल्कुल, अब हम बात करेंगे शिखा की मेल पर। शिखा की मेल हमारे पास पहुंची है रोहतक से। इनकी डेट ऑफ बर्थ है दो बारह
दो बारह
उन्नीस सौ सतासी,
उन्नीस सौ सतासी,
ग्यारह बजे ए एम,
जी।
रोहतक।
जी।
इनका सवाल है कि शादी नहीं हो पा रही है, उपाय बताएं।
बिल्कुल, जैसे इनकी कुंडली का हमने विवेचन किया, कुंडली इनकी बहुत अच्छी पत्रिका है और बहुत ही टैलेंटेड बच्ची है, बहुत अच्छे योग का संचार कर रहे हैं आपके माध्यम से। और ऐसे भी कंचन जी हम लोगों ने क्या किया है कि कोई भी पत्रिका के माध्यम से कोई योग दिखाई देते हैं तो हम उस योग के बारे में बताना प्रारंभ कर देते हैं, ताकि और भी जो बच्चियां हैं और जो बच्चे हैं जो विवाह के लिए प्रतीक्षा कर रहे हैं, उनके जीवन में भी ऐसी समस्याओं का योग ना बने।
जी। हम्म। जी। बिल्कुल, दूसरों को भी हेल्प हो। जी।
जैसे कि आपकी कुंडली का विवेचन किया, बहुत अच्छी पत्रिका है। आपकी पत्रिका में जो लग्न के स्वामी है एकादश भाव के अंदर सूर्य के साथ में विराजमान है और जो सप्तम स्थान के स्वामी है वह चंद्रमा है, चतुर्थ स्थान के अंदर विराजमान है और मंगल महाराज जी आपकी पत्रिका में दसम स्थान के अंदर विराजमान है।
शास्त्रों में आप तमाम लोगों से पूछना चाहते हो, विवाह के पहले ना हल्दी का जो लेपन होता है, कभी क्या किसी बुजुर्ग से हमने पूछा कि हल्दी क्यों लगाई जाती है? इसको समझना और जो भारत की पद्धति है, भारत के जो संस्कार, जितने भी संस्कार बताए गए हैं, उन संस्कार के पीछे कुछ ना कुछ राज छुपा हुआ है। आपकी पत्रिका में गुरु अगर खराब है, माताएँ क्या करती हैं? कितने विद्वान बोलता हूँ, ज्योतिष की सबसे बड़ी ज्ञाता उन गाँव की जो माताएँ होती हैं उनको बोलता हूँ, जो विवाह के पहले अपने बच्चियों को हल्दी का लेपन कराती हैं, चंदन का लेपन कराती हैं, उसको समझने की बहुत जरूरी आवश्यकता है। उनका मान्यता है कि हमारी बेटी की पत्रिका में अगर गुरु पीड़ित हो, क्योंकि गृहस्थ जीवन का संचार कहाँ से प्राप्त होता है? बृहस्पति महाराज जी के माध्यम से। अगर आपकी पत्रिका में बृहस्पति ठीक है तो सही समय के अंदर सही वर की प्राप्ति आपको हो जाती है। वैसे भी गुरुओं के माध्यम से हमने देखा है, बार बार बताते हैं, अगर किसी बच्ची का विवाह नहीं हो रहा है, बोलते हैं गुरुवार का व्रत रखिए, पीले वस्त्र को धारण करिए, हल्दी डालकर स्नान करिए। अब आपको भी समझ में आ गया होगा कि कहीं ना कहीं से अगर हमारे जीवन में गृहस्थ जीवन का योग नहीं बन पा रहा है, वर की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, तो उसका संबंध कहीं ना कहीं से बृहस्पति महाराज जी से देखा जाता है। तो बृहस्पति को देखना होगा आपकी पत्रिका में, राहु और बृहस्पति दोनों आपकी पत्रिका में तृतीय स्थान के साथ में गुरु चांडाल दोष बना रहे हैं, तो गुरु का जो फल आपके जीवन में है वह शून्य हो गया है। सबसे पहले गुरु चांडाल दोष का परिहार पूजन करना चाहिए। हमारे बहुत ऐसे दर्शक हैं, बोलते हैं आचार्य जी हमारी पत्रिका में गुरु चांडाल दोष तो लगा है। आप बोलते हैं गुरु जिसका पीड़ित तो हो जाएगा उसका ज्ञान क्षेत्र बाधित हो जाएगा, उसके गृहस्थ जीवन में परेशानी का योग बन जाएगा, उसके स्वास्थ्य में परेशानी का योग बन जाएगा। और आपको बताना चाहता हूं, कई बार बृहस्पति आपका खराब है लेकिन पंचमेश आपका मजबूत है, तो आपको एजुकेशन का योग तो बना देते हैं, आप एजुकेशन शिक्षा तो आप अर्जित कर लेते हैं, लेकिन बृहस्पति महाराज जी क्या करते हैं, आपके कर्म क्षेत्र को पीड़ित कर देते हैं, आपके वैवाहिक जीवन में परेशानी का योग बना देते हैं। तो आपकी जैसे कि इस बच्ची की पत्रिका का हमने विवेचन किया, पंचम के स्वामी कौन है, शुक्र महाराज जी अच्छी अवस्था के अंदर विराजमान है, तो आपको ज्ञान तो अर्जित हो गया, अच्छे करियर की भी प्राप्ति आपके जीवन में हो गई, लेकिन क्या होता है, गृहस्थ जीवन में तनाव परेशानी का योग बन गया या गृहस्थ जीवन में विवाह में रुकावट का योग बनता चला गया है। तो बेहतर है कि गुरु चांडाल दोष परिहार पूजन करना चाहिए, गुरुवार का आपको व्रत रखना चाहिए, गुरुवार के दिन केले के वृक्ष का पूजन करना चाहिए, नारायण जी को वस्त्र दान करना चाहिए, साथ में हल्दी का हल्दी डालकर स्नान करना चाहिए। ये बहुत साधारण से उपाय, इसको करिए, आपके जीवन में विवाह का योग बन जाएगा।
बिल्कुल। मनोज हैं, इनकी भी मेल हम तक पहुंची है, इनकी भी कुछ समस्या है और इनकी डेट ऑफ बर्थ है 5 जुलाई
जी। पाँच जुलाई
1975,
सेवेंटी फाइव
4:21 पीएम,
जी।
देवात, मध्य प्रदेश।
जी।
इनका कहना है कि इनकी हेल्थ काफ़ी ख़राब रहती है, क्यों और इसके लिए उपाय भी बताएं।
बिल्कुल मनोज जी, जैसे कि आपकी पत्रिका का हमने विवेचन किया, समझना है कि आपकी पत्रिका में जो लग्न के स्वामी कौन है, मंगल महाराज जी है, छठे भाव के अंदर विराजमान है, और आपकी पत्रिका में जो भाग्य स्थान के स्वामी है वो चंद्रमा ग्रहण लगाकर सप्तम स्थान के अंदर विराजमान है। गुरु की महादशा चल रही है और गुरु की महादशा के अंदर जो अंतर चल रहा है वो वर्तमान में शनि जी का समाप्त हो चुका है, बुध का अंतर चल रहा है और बुध आपकी पत्रिका में सप्तम स्थान के अंदर विराजमान है। तो हम ऐसे भी बोलते हैं ना शास्त्रों में कि दूसरे भाव के अगर दशा अंतर दशा प्रत्यंतर दशा आ जाती है या दूसरे भाव के अंदर कोई भी शुभ ग्रह बैठा है तो हमारे जीवन में बुरा प्रभाव देते हैं। दूसरा सातवां हमारे जीवन में कहते हैं मारक भाव बोला जाता है और हमारे माता पिता भी समझाते थे कि अगर दूसरा सातवां भाव की दशा अंतर्दशा आ रही है तो उसमें हमें क्या करना है, भगवान शिव की उपासना करना है, महादेव की पूजा करना है और महाकाल जी के चरणों में जाकर उनका दर्शन करने का योग बनाते हैं शास्त्रों के माध्यम से। जैसा कि आपकी पत्रिका का विवेचन किया, सबसे पहले तो आपको क्या करना है, बुध को ठीक करना बहुत आवश्यक है। बुध को ठीक करने के लिए हरा चाला चारा होता है, पालक होती है ना, पालक खिलाना हर बुधवार को गौ माता को प्रारंभ कर दीजिए। अपने माता पिता का सम्मान करिए और अपने बहन के साथ संबंध ठीक करिए। हम अपने तमाम दर्शकों को बताना चाहते हैं जो अपने बहन से विवाद कर लेते हैं, लड़ाई करना प्रारंभ कर देते हैं, उनसे कई सालों से बात नहीं कर रहे, तो आज ही अगर अपने बुध को ठीक करना चाहते हैं और जिनका बुध ठीक होगा उन्हीं के जीवन में अच्छे व्यवसाय का योग बनता है, अच्छे धन का योग बनता है। तो आज ही अपने बहन को फोन करके उनसे क्षमा मांग लीजिए ताकि आपके जीवन में बुध महाराज जी की प्रभुता अच्छी होता प्रदान हो जाए।
जी।
दूसरा आपको कार्य करना है, बुधवार के दिन गणेश जी के मंदिर में जाकर के एक केल, केला होता है और एक मोदक का भोग लगाना प्रारंभ कर दीजिए। ओम गंग गणपतये नमः, इस मंत्र का पाठ करिए और गणेश जी के चरणों में सर झुकाकर प्रणाम करिए कि आपके शरीर से, आपके वचन से, आपके कर्म से किसी को किसी प्रकार की पीड़ा पहुंची है। क्योंकि बुध महाराज जी दंड कब देते हैं? जब हम सूदखोरी प्रारंभ कर देते हैं, किसी को धन देकर परेशान करना प्रारंभ कर देते हैं, किसी की संपत्ति का हम हरण कर लेते हैं, या हम किसी को कर्ज दे करके किसी प्रकार का तनाव का योग बना देते हैं, तो हमारे जीवन में असफलता, परेशानी का योग तो बनता है, साथ में स्वास्थ्य में भी परेशानी का योग बन सकता है। किसी को अगर ब्लैकमेल कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारी जगह पे है, अगर आप किसी को ब्लैकमेल कर रहे हैं, किसी की कमजोरी को पकड़ के उसको परेशान कर रहे हैं, तो आपके जीवन में बुध कभी ठीक नहीं हो सकते हैं।
जी। बिल्कुल। बिल्कुल। हम्म।
बुध आपके जीवन में असफलता, परेशानी का योग बनाएंगे, धनहानि का योग बनाएंगे। तो बेहतर है किसी को ब्लैकमेल नहीं करना है, किसी को परेशान नहीं करना है और किसी के जीवन में कर्ज का योग बना करके उसको पीड़ा का योग नहीं बनाना है।
जी।
इसको आप ठीक कर लीजिए, आपके जीवन में सफलता का योग बन जाएगा।
बिल्कुल। आचार्य जी, कुंडली में सप्तम भाव में सूर्य का होना ही आप बता रहे हैं किस तरह से दाम्पत्य जीवन पर प्रभाव डालता है, लेकिन एक सवाल जरूर जानना चाहेंगे, क्या अगर सूर्य उच्च अवस्था में भी है और सप्तम भाव में है तब भी प्रभाव ऐसा ही रहेगा?
जी
और दूसरा एक और, कि अगर पति पत्नी की दोनों की ही कुंडली में सप्तम भाव में सूर्य है तो किस तरह का प्रभाव रखता है?
बिल्कुल। देखिए कंचन जी, समझने की आवश्यकता बहुत है ज्योतिष को क्योंकि ज्योतिष के अंदर इतना भ्रम आ चुका है कि भृगु महाराज जी ने स्पष्ट लिख दिया कि अगर इस भाव के अंदर सूर्य बैठे हैं तो वो प्रभाव देंगे ही।
जी। जी। हम्म।
मैं आपसे पूछना चाहता हूँ, सूर्य भगवान अपना नेचर तो नहीं चेंज कर सकते?
हम्म।
सूर्य का अगर गर्म तत्व के प्रधानत्व है, गर्म तत्व को अगर वो प्रभावित करते हैं, सूर्य से हमें क्या ऊर्जा मिलती है?
जी।
गर्म मिलती है।
जी।
अगर वो सप्तम स्थान में बैठे हैं और पति और पत्नी दोनों के भाव में बैठ गए तो क्या होता है?
जी।
बैलेंस कर देते हैं।
अच्छा।
लेकिन समझना होगा कि एक व्यक्ति को उसमें से थोड़ा सा मध्यम रखना होगा, नेच, ने, नेचर रखना होगा।
हम्म। नरम होना पड़ेगा।
और उस, अगर दोनों के साथ में बैलेंस कर रहे हैं, सूर्य कहीं से बैलेंस कर रहे हैं कंचन जी, तो हम क्या देखते हैं, पंद्रह साल बीस साल तक वो संबंध चलता चला जाता, दोनों अलग रहते हैं।
जी। हम्म।
बहुत सारी ऐसी पत्रिकाओं का हमने विवेचन किया कंचन जी, और हमने देखा कि पंद्रह साल बीस साल हो गए, पति पत्नी आपस में बात नहीं करते, रहते नहीं है, अलग अलग कमरे में रहते हैं, लेकिन वो संबंध क्या होता है, सूर्य चला देता है।
हम्म। हाँ। जी। हम्म।
लेकिन अगर किसी की पत्रिका में बैलेंस नहीं कर रहे हैं सूर्यदेव, ठीक है ना, तो क्या करेंगे, उस संबंध को वो खत्म कर देते हैं, तुरंत तलाक योग बना देते हैं या कुछ परेशानी का योग बना देते हैं।
हम्म। तोड़ देंगे। बिल्कुल।
दूसरा प्रश्न आपने किया कि अगर सूर्य भगवान किसी की उच्च राशि के अंदर विराजमान है, आप क्या देखते हैं, विवाह के कई साल डिले करा देते हैं। हमारी बहुत सारी योग्य बच्चियां हैं, विवाह के लिए माता पिता वर को ढूंढ रहे हैं, लेकिन अच्छा लड़के लड़का ही नहीं मिल पा रहा, हजारों कुंडली मिला लेते हैं।
जी।
बहुत सारे हमारे ऐसे भक्त हैं जो हमें इतने सालों से मानते हैं, कोई बच्चे की कुंडली, इतनी सारी कुंडलियां आती है, लेकिन कहीं कुछ परेशानी आ जाती है, कहीं कुछ परेशानी।
जी।
अगर सूर्य सप्तम स्थान में है तो दो तीन चीजों को समझना बहुत आवश्यक है।
जी।
पहला क्या है कि विवाह में डिले का योग बना देते हैं।
जी।
विवाह के बाद भी क्या करते हैं, पति और पत्नी दोनों का एक दिन वो दूसरा व्यक्ति लड़ाई करता है तो दूसरा ठंडा रहता है, एक, दू, एक दूसरे दिन दूसरा गर्म हो जाता है तो दूसरा ठंडा रहता है। कहने का तात्पर्य, अगर पति को गुस्सा आ रहा है तो पत्नी शांत रहती है, लेकिन जिस दिन पत्नी को गुस्सा आता है, कई बार ऐसा देखा गया है कंचन जी, तो क्या होता है कि पति शांत रहता है, तो वो भी बहुत अच्छा योग देखा, बैलेंसिंग जो सूर्य के महाराज महाराज जी के माध्यम से उसको समझना बहुत आवश्यक है, क्योंकि कितनी बार हम लोग देखते हैं, कई बार किसी के यहाँ चले गए, पति को गुस्सा आ गया तो पत्नी बिल्कुल शांत रहेगी, लेकिन जब पत्नी को गुस्सा आ जाता है तो पति बिल्कुल शांत हो जाते हैं।
जी। जी। बैलेंसिंग हाँ, ज़रूरी है। <laughs> शांत हो जाते हैं।
तो इसको देखने की आवश्यकता है कि सूर्य भगवान किस डिग्री के हैं, किस अवस्था के हैं, क्योंकि अवस्थाएं भी सूर्य भगवान की चार बताई गई है।
जी।
युवावस्था के अंदर है, कुमार अवस्था के अंदर तो हमारे जीवन में ज्यादा समस्याएं देना प्रदान प्रदान कर देते हैं, लेकिन मृत अवस्था के है, बाल्य अवस्था के अंदर है, वृद्ध अवस्था के अंदर है, तो वो अपना अलग अलग प्रभाव देते हैं। उसका विवेचन करें ताकि जीवन में सफलता का योग बन सके।
बिल्कुल। अब हम बात करेंगे चारू की मेल हमारे पास आई है चेन्नई से, इन्होंने हमें मेल भेजी है और चारू की डेट ऑफ बर्थ 30 अगस्त 1980 है,
तीस अगस्त उन्नीस सौ अस्सी।
आठ बजकर बयालीस मिनट पीएम,
जी, आठ बज के बयालीस मिनट पीएम,
चेन्नई।
चारू का कहना है कि इन पर कर्ज बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, कर्ज कैसे ख़त्म होगा, इसके लिए उपाय बताएं।
बिल्कुल, जैसे कि इनकी कुंडली का विवेचन किया और हमने बोला था, बार बार बोला था कि मंगल महाराज जी अगर हमारे जीवन में कर्ज योग बनाते कौन है मेरे भाई बहन, इस पर भी हम चर्चा करेंगे, एपिसोड जरूर करेंगे। आप तमाम लोगों को समझाना चाहते हैं जिनकी पत्रिका में मंगल महाराज जी पीड़ित है, उनके जीवन में कर्ज योग बना देते हैं, भूमि का सुख नहीं प्राप्त होने देते, कर्ज उतरने नहीं देते, भाइयों के साथ संबंध नहीं ठीक रहने देते, मित्रों के साथ संबंध नहीं ठीक रहने देते। जैसे कि आपकी कुंडली का हमने विवेचन किया, मंगल महाराज जी आपकी पत्रिका में अष्टम भाव के अंदर विराजमान है और मंगल जी की महादशा 24 नवंबर 2012 से चल रही है। तो समझ गए, एक तो मंगल जी की दशा प्रारंभ हो गई और मंगल महाराज जी की प्लेसमेंट कहाँ पे है, अष्टम भाव के अंदर है। और मंगल महाराज जी कहाँ कहाँ का प्रधानत्व कर रहे हैं, आपके दूसरे सुख भाव का प्रधानत्व कर रहे हैं और आपके भाग्य भाव का प्रधानत्व कर रहे हैं। अब सुख और भाग्य दोनों पीड़ित हो गया, साथ में मंगल महाराज जी पीड़ित हो गए। और मंगल जी की दशा के अंदर जो अंतरदशा भी वर्तमान में आपके ऊपर चल रही है, शुक्र की चल रही है, और शुक्र आपकी पत्रिका में तीसरे और अष्टम भाव के स्वामी हो गए। समझ गए?
जी।
सबसे बड़ा जो कारण आपको बताना चाहता हूं, मंगल महाराज जी है। मंगल महाराज जी आपके जीवन में कर्ज का योग बनाए तो रास्ता भी उन्हीं से मिलेगा, समाधान भी उन्हीं से मिलेगा। हनुमान जी के मंदिर में सुंदरकांड का पाठ करना प्रारंभ कर दीजिए, एक तिल के तेल का दीपक जलाना प्रारंभ कर दीजिए, उनको इस, उनका आशीर्वाद प्रदान करना चालू कर दीजिए। दूसरा कार्य करना है, गेहूं और गुड़ होता है उसको मंगलवार के दिन गाय को खिलाना प्रारंभ कर दीजिए। भगवान शिव जी के मंदिर में जाकर के खीर का भोग लगाना प्रारंभ कर दीजिए। उनसे प्रार्थना कीजिए कि हमारे जीवन में जो मंगल ऋण योग बना है उसको हमारे जीवन से दूर कर दीजिए। जब आपका सामर्थ्य हो तो उज्जैन के अंदर मंगलनाथ जी का मंदिर है, वहां पर जाकर दर्शन कर लीजिएगा। आपके जीवन में मंगल महाराज जी की प्रभुता प्रदान होती चली जाएगी, सफलता का योग बनता जाएगा।
जी, और अब हम बात करते हैं संदीप कुमार की भी मेल हम तक पहुंची है, एक नौ उन्नीस, जी, एक नौ उन्नीस सौ छियासी।
जी, एक जी।
और इनकी बर्थ टाइमिंग है चार बजकर पैंतीस मिनट ए एम,
जी,
विष्णुपुर, वेस्ट बंगाल। इनका जानना चाहते हैं, ये इनका सवाल है कि इनको कौन सा काम शुरू करना चाहिए।
जी बिल्कुल, जैसे कि इनकी कुंडली को हम देख रहे हैं, हम अपने तमाम लोगों को बताया है कि अगर आपकी पत्रिका में अपने कोई भी कार्य करना चाहते हैं तो अपने पत्रिका में दूसरे, तीसरे और दसम भाव के स्वामी का प्रधानत्व को आपको देखना होगा कि कहाँ से आप धन को अर्जित कर सकते हैं।
जी।
तो सिंह लग्न की आप जातक है, तीसरे भाव के जो स्वामी है शुक्र महाराज जी है और दसम भाव के स्वामी भी शुक्र महाराज जी है। तो आप केमिकल से संबंधित कोई भी कार्य करते हैं, जितने भी प्रकार के केमिकल है या फैशन इंडस्ट्री से संबंधित जितने भी कार्य है, शुक्र से संबंधित जितने भी कार्य है, अगर आप करते हैं तो आपके जीवन में अच्छी ख्याति को प्राप्त करेंगे, अच्छे धन को आप प्राप्त करेंगे। दूसरी चीज मैं आपको समझाना चाहता हूं, जो आपकी पत्रिका में बुध की महादशा चल रही है और बुध की महादशा के अंदर जो अंतर चल रहा है वह शनि जी का चल रहा है। तो आपको एक सलाह भी देता हूं कि व्यवसाय के लिए तो हमने आपको बता दिया कि शुक्र से संबंधित, इंडस्ट्री से संबंधित, फिल्म इंडस्ट्री से संबंधित, मीडिया से संबंधित बहुत सारे ऐसे क्षेत्र है उसमें आप कार्य कर सकते हैं, लेकिन कम समय के अंदर मैं ज़्यादा आपको नहीं बता सकता हूं। लेकिन जो शनि जी का अंतर चल रहा है, क्योंकि शनि जी आपकी पत्रिका में छठे भाव और सप्तम भाव के स्वामी होकर के शनि जी आपकी पत्रिका में चतुर्थ स्थान के अंदर विराजमान है।
जी।
ऐसे समय में अपने पिता का आपको ध्यान रखना है, शनि जी की उपासना करना है। नवंबर 2019 के बाद अगर आप व्यवसाय का योग बनाते हैं तो आपके जीवन में सफलता का योग बनता चला जाएगा। उससे पहले अगर आप करते हैं तो हो सकता है कि आपके जीवन में कर्ज का योग बन जाए, क्योंकि शनि जी का जो अंतर चल रहा है बुध में वो अच्छा नहीं चल रहा है। ना तो आपके पिता के लिए अच्छा चल रहा है, ना आपके कर्म क्षेत्र के लिए अच्छा चल रहा है, क्योंकि कर्म का सीधा संबंध पिता से देखा जाता है। और शनि जी जब बुरा प्रभाव देते हैं तो कर्म को पीड़ित कर देते हैं, दूसरा अपने पिता, आपके पिता के जीवन में परेशानी का योग बना देते हैं। तो शनि जी का उपाय भी आपको करना चाहिए। सात बादाम, 700 ग्राम काली उड़द की दाल हर शनिवार को शनि जी के मंदिर में आपको दान करना चाहिए। शनि स्तोत्र का पाठ करना चाहिए। एक शनि जी के लिए एक ध्वजा आपको शनिदेव जी के मंदिर में लगाना चाहिए।
जी।
उनसे प्रार्थना करना चाहिए कि हे शनिदेव जी, हमारे द्वारा कुछ भी गलती है तो क्षमा करिए, ताकि आपके जीवन में सफलता का योग बन जाए।
बिल्कुल। बिल्कुल। और चलिए अब बारी आ गई है महा उपाय की और आज चर्चा हो रही है कि यदि जन्म कुंडली में सूर्य सप्तम भाव में है, आप परेशान हो रहे हैं, तो ऐसे में एक महा उपाय है जो आचार्य जी अब आपको बताएँगे ताकि आपकी परेशानी दूर हो जाए। जी आचार्य जी।
बिल्कुल कंचन जी, बहुत ही सरल उपाय है, क्योंकि महामंत्र तो बड़े बड़े होते हैं, ओम जो शब्द होता है बहुत छोटा होता है, लेकिन उसका प्रभाव बहुत बड़ा होता है। अपने तमाम दर्शकों को बताना चाहते हैं, जिनका गृहस्थ जीवन अच्छा नहीं चल रहा या जिन बच्चियों का विवाह नहीं हो पा रहा है, उनके लिए बेसन होता है, हल्दी और गुड़ रविवार को गाय को खिलाना प्रारंभ कर दे। अगर आपका गृहस्थ जीवन अच्छा नहीं चल रहा, आपके जीवन में विवाह का योग नहीं बन पा रहा है, या आप किसी को प्रेम करती है वह भी संबंध खराब चल रहा है, तो बहुत ही सरल उपाय है, बेसन, हल्दी और गुड़ मिलाकर के गाय को खिलाना है। इस उपाय को करके देखिएगा, आपके जीवन में गौ माता की कृपा से, भगवान सूर्य देव की कृपा से, बृहस्पति महाराज जी की कृपा से जीवन में सफलता का योग बनता चला जाएगा।
बिल्कुल, तो बहुत ही सरल सा उपाय है, इसे आप अपनाइए, यकीनन आपको बहुत फायदा होने वाला है। और ज्योतिष शास्त्रियों की माने तो ज्योतिष विज्ञान का लाभ लेने के लिए वैज्ञानिक सोच की ज़रूरत होती है, साथ ही सफलता के लिए जगना पड़ता है और इसके लिए कर्म में लगना बहुत ज़रूरी है। ASTROLIVE में बस इतना ही। आचार्य जी, आपने बहुत सारी अच्छी अहम जानकारियाँ दी हैं, इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
जी आपका भी जय माता दी।
जय माता दी। कल फिर हाजिर होंगे एक नए विषय के साथ। दीजिए इजाज़त। नमस्कार।